हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सब जानते हैं हम कर रहे थे RCC STRUCTURES के बारे में, तो इसमें हमने फोर्थ पार्ट कंप्लीट कर लिए थे। आज हम इसका फिफ्थ पार्ट करेंगे। फिफ्थ पार्ट में आज हम टॉपिक देखने वाले हैं WATER CEMENT RATIO के बारे में, ठीक है। तो WATER CEMENT RATIO पे जाने से पहले हम डिस्कस कर लेते हैं WATER CEMENT RATIO क्या होता है, इसका मैं ब्रीफिंग दे देता हूँ, उसके बाद हम इसके पॉइंट देखेंगे, ठीक है। तो WATER CEMENT RATIO हो गया वाटर डिवाइडेड बाय सीमेंट, ठीक है, इक्वल टू ये जो हम नॉर्मली लेते हैं 0.4 टू 0.6 हम लेते हैं WATER CEMENT RATIO, ठीक है। तो इसमें अगर हम कोई भी वाटर या सीमेंट का कंटेंट इंक्रीज या डिक्रीज करेंगे तो ये WATER CEMENT RATIO हमारा इंक्रीज या डिक्रीज होगा, ठीक है। तो वो कैसे होगा वो बात की बात है। तो हम इसके कुछ पॉइंट देख लेते हैं, आपको और अच्छे से क्लियर होगा। फर्स्ट पॉइंट की बात करते हैं तो WATER CEMENT RATIO क्या रहता है, एक रेशियो रहता है वेट ऑफ द वाटर के बीच में और वेट ऑफ द सीमेंट के बीच में। ये क्या है, weight of the water, weight of the cement, ठीक है। और जो नॉर्मली हम WATER CEMENT RATIO लेते हैं नॉर्मल, वो रहता है 0.4 टू 0.6, जैसे कि मैंने ऊपर बताया, ठीक है। इसको देखते हैं हम अकॉर्डिंग टू I S code 10262 और 2009 के अकॉर्डिंग, और इसमें हमारे पास नॉमिनल मिक्स आ जाते हैं एम टेन से लेके एम ट्वेंटी फाइव तक, ठीक है। और जो WATER CEMENT RATIO रहता है वो डायरेक्टली अफेक्ट करता है किसको, स्ट्रेंथ को। कंक्रीट की जो स्ट्रेंथ है उसको डायरेक्टली अफेक्ट करता है WATER CEMENT RATIO, ठीक है। जैसे कि हम बात करें जो WATER CEMENT RATIO अगर हम इंक्रीज करेंगे तो स्ट्रेंथ जो कंक्रीट की है वो डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम एग्जांपल लेके एक बात करें, वेट ऑफ वाटर मान लेते हैं हमारे पास 20 केजी है और वेट ऑफ सीमेंट है 50 केजी हम ले लेते हैं, तो इसका WATER CEMENT RATIO हमारे पास बन जाता है 0.4, ठीक है। तो 0.4 क्या है, नॉर्मल हमारे पास WATER CEMENT RATIO है, ठीक है। तो 0.4 टू 06, 0.6 हम नॉर्मल WATER CEMENT RATIO ले सकते हैं, ठीक है। इससे ज्यादा या कम लेंगे तो हमारे पास जो मान लेते हैं इससे कम ले लिया तो हमारा जो कंक्रीट है वो वर्केबल नहीं होगा। अगर इससे ज्यादा ले लिया तो कंक्रीट की जो स्ट्रेंथ है वो कम हो जाएगी, ठीक है। जैसे कि मैं प-, पीछे बात कर रहा था, और भी कुछ पॉइंट है पीछे में, जैसे बात कर रहा था कि अगर जो WATER CEMENT RATIO है वो हम कम ले लेते हैं, यानी वाटर का कंटेंट हम उसमें कम रखते हैं, तो WATER CEMENT RATIO क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगर वाटर का कंटेंट हमने कम रखा तो हमारे पास WATER CEMENT RATIO क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, जो भी सफिशिएंट क्वांटिटी हमें चाहिए थी वाटर की सीमेंट को हाइड्रेट करने के लिए, वो हमें नहीं मिल पाएगी। वो हमें नहीं मिल पाएगी तो उसका मतलब क्या हो गया कि जो कंक्रीट हमारे पास हमें मिलेगा वो वर्केबल नहीं होगा, ठीक है। वो वर्केबल नहीं होगा, वर्केबल नहीं होगा तो हमें जो है वीक कंक्रीट मिलेगा और पोरस कंक्रीट हमें मिलेगा, ठीक है। तो ये आपको रिमेंबर रखना है, ठीक है। देयरफॉर इसकी वजह से क्या होगा, जैसे कि ये आ गया वर्केबल, हमें वर्केबल कंक्रीट नहीं मिलेगा, ठीक है।
आ, दूसरा केस हमारे पास है कि अगर हम ज़्यादा पानी डाल दें, ठीक है, एक तो कम पानी डाला, दूसरा ज़्यादा पानी डाला। ज़्यादा पानी डालने से क्या हो जाएगा, हमें जो कंक्रीट है मोर वर्केबल होगा, मतलब ज़्यादा वर्केबिलिटी उसमें होगा होगी, ठीक है। ज़्यादा वर्केबिलिटी होने से हमारे पास जो कंक्रीट है तब भी कंक्रीट हमारे पास अच्छा नहीं बनेगा, तब भी साउंड नहीं बनेगा, ठीक है। उसमें ब्लीडिंग वगैरह हो सकती है, सेग्रीगेशन हो सकती है, ठीक है। तो जैसे कि हम बात करें यहाँ पे है टू मच वाटर अगर हम डालेंगे तो हमारे पास सेग्रीगेशन होगी, ठीक है। सेग्रीगेशन क्या होता है, सेग्रीगेशन ऑफ एग्रीगेट क्या होता है, जो भी एग्रीगेट है वो सेपरेट हो जाते हैं सीमेंट से, वाटर से वो सेपरेट हो जाते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से हमें पोरस कंक्रीट मिलता है और जो स्ट्रेंथ रहती है कंक्रीट की वो भी कम हो जाती है और जो कंक्रीट की डेंसिटी है वो भी कम हो जाती है। तो यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हैं, ये आपका WATER CEMENT RATIO है और ये है क्रशिंग स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट, ठीक है, इन केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आप देख सकते हैं जैसे जैसे ही ये रेशो इंक्रीज कर रहा है तो इसका जो क्रशिंग स्ट्रेंथ है वो कम होती जा रही है। जैसे कि हम देखें यहाँ पे बात करें अगर अगर हमारे पास 0.4 है, अगर 0.4 की बात करें, WATER CEMENT RATIO 0.4 है, तो इसकी जो क्रशिंग स्ट्रेंथ है वो 200 से 300 के बीच में है। अगर यहाँ पे इससे ही अगर हम बात करें तो 0.8 WATER CEMENT RATIO है, तो 0.8 WATER CEMENT RATIO पे हमारे पास जो इसकी स्ट्रेंथ रहेगी, इसकी जो स्ट्रेंथ रहेगी वो कितनी रहेगी, अगर इस पे बात करें तो ये 200 से 300 के बीच में रहेगी, ठीक है। तो मतलब ये काफ़ी ऊपर चली जाती है, इसकी स्ट्रेंथ जो है बहुत कम हो जाती है, ठीक है। I hope आपको पता चल गया होगा WATER CEMENT RATIO के बारे में एज पर द वेट, ठीक है। तो यहाँ पे पिक्चर दी है, ठीक है। फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास इसी में ही एक अब्राहम लॉ है, ठीक है। अब्राहम लॉ, अब्राहम लॉ क्या कहता है, अब्राहम ने काफी सारे एक्सपेरिमेंट किए इस वाटर सीमेंट, वाटर सीमेंट के ऊपर, ठीक है, WATER CEMENT RATIO के ऊपर। तो उसने क्या बताया, कंक्रीट के ऊपर काफी सारे उसने सॉरी कंक्रीट के ऊपर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट उसने किए अब्राहम ने, और उसने बताया कि उसने बताया with given materials and conditions, ठीक है। अगर हमारे पास कोई गिवन मटेरियल्स हैं और गिवन कंडीशंस हैं टेस्ट के लिए, तो उसमें क्या होगा, जो ratio of quantity of mixing water, जो रेशो होगा हमारे पास क्वांटिटी ऑफ मिक्सिंग वाटर का एंड क्वांटिटी ऑफ सीमेंट का, वो अलोन हमारे पास, मतलब वो अलोन हमारे पास डिटरमाइन करता है स्ट्रेंथ ऑफ द कंक्रीट को। मतलब बोला उसने कि वो खाली हमारे पास जो WATER CEMENT RATIO है वही डिसाइड करता है कंक्रीट की स्ट्रेंथ को, ठीक है। कब तक, as long as the mix is of workable plasticity, ठीक है, तब तक जब तक कि हमारे पास जो मिक्स है वो वर्केबल हो। अगर हमारे पास मिक्स वर्केबल नहीं होगा, मान लेते हैं कि WATER CEMENT RATIO पे काम किया, कोई भी हमारे पास WATER CEMENT RATIO आया 0.5, ठीक है, तो अगर ये 0.5 वर्केबल मिक्स है तो तभी हमारे पास वो स्ट्रेंथ को डिसाइड करेगा कि जो स्ट्रेंथ है वो जो है ठीक है हमारे पास, ठीक है। तो उसके बेसिस पे हम वो कर सकते हैं, कंक्रीट को डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। अगर तो जो हमने WATER CEMENT RATIO हमारे पास जो आया है, अगर वो वर्केबल मिक्स नहीं है, वर्केबल प्लास्टिसिटी वाला मिक्स नहीं है, तो हम उसको डिसाइड नहीं कर सकते कि वो जो है स्ट्रेंथ हमें प्रोवाइड करवाएगा, या फिर अलोन हम WATER CEMENT RATIO को नहीं देखेंगे और भी काफ़ी सारी उसमें चीज़ें देखेंगे, ठीक है। तो इस लॉ को ही बोला गया WATER CEMENT RATIO लॉ, ठीक है, WATER CEMENT RATIO लॉ। तो आपको एग्जाम में आ जाए कि WATER CEMENT RATIO लॉ किसने दिया था, तो आप बोल सकते हैं अब्राहम ने, ठीक है। Then according to this law ये क्या कहता है, जो स्ट्रेंथ है कंक्रीट की वो इंक्रीज नहीं करती सिंपली अगर हम क्वांटिटी सीमेंट की इंक्रीज करें। जैसे कि कोई बोलता है कि हम सीमेंट ज़्यादा डालेंगे तो जो कंक्रीट है उसकी स्ट्रेंथ अच्छी हो जाएगी, या फिर जो बिल्डिंग हमने बनानी है उसकी स्ट्रेंथ अच्छी हो जाएगी, वो पक्की हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं होता, खाली सीमेंट ज़्यादा डालने से हमारी स्ट्रेंथ इंक्रीज नहीं होती कंक्रीट में, ठीक है। जो स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है कंक्रीट में वो है WATER CEMENT RATIO को रिड्यूस करके। WATER CEMENT RATIO को रिड्यूस करना मतलब वाटर को कम यूज करना, ठीक है। वाटर को कम यूज करोगे लेकिन इतना भी कम नहीं करना है कि हमारे पास जो आ, हमने मिक्स बनाना है वो वर्केबल मिक्स ना हो, ठीक है। वर्केबल मिक्स क्या होता है? वर्केबल मिक्स ऐसा मिक्स होता है जिसको हम इजीली हम जिससे काम कर सकें, मतलब जिसको इजीली हम ट्रांसपोर्ट कर सकें, प्लेस कर सकें जहां हमने उसको प्लेस करना होता है, ठीक है। I hope आपको ये अब्राहम लॉ के बारे में भी पता चल गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है वो है WATER CEMENT RATIO जो हमने देखा I S one zero two six two के अकॉर्डिंग हम देखते हैं, 2009 कोड है, इसके अकॉर्डिंग देखते हैं। तो इसमें एक चार्ट दिया हुआ है, ये कोड में आप देख सकते हैं, ये चार्ट आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे दिया है सीरियल नंबर है, एक्सपोजर कंडीशन दी है, यहाँ पे प्लेन कंक्रीट के बारे में दिया है, यहाँ पे रीइंफोर्स कंक्रीट के बारे में दिया हुआ है। तो प्लेन कंक्रीट की अगर हम बात करें, अगर माइल्ड कंडीशन होगी तो हमारे पास जो मिनिमम सीमेंट कंटेंट हमें रिक्वायर्ड होगा केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है, ये है केजी पर मीटर क्यूब में। तो हमें जो मिनिमम कंटेंट रिक्वायर्ड होगा सीमेंट का वो होगा 220, ठीक है। एंड यहाँ पे इसकी WATER CEMENT RATIO की बात करें तो 0.60 WATER CEMENT RATIO हम इसमें यूज कर सकते हैं। और जो मिनिमम ग्रेड हम यूज कर सकते हैं इसमें तो कोई भी ग्रेड नहीं दिया, that mean 7.5 हम यूज करेंगे। मॉडरेट के लिए 240, सीवियर के लिए 250, वेरी सीवियर के लिए 260, एक्सट्रीम के लिए 280, ठीक है। और WATER CEMENT RATIO यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इतना है और ये डिक्रीज कर रहा है। तो आपको ये WATER CEMENT RATIO अगर डायरेक्टली याद रहता है तो फिर तो बड़ी अच्छी बात है, आपको ये रिमेंबर कर लेना है। अगर नहीं याद रहता तो आपको एटलीस्ट ये याद रहना चाहिए कि जो भी हमारे पास माइल्ड है, माइल्ड के लिए हमारे पास सीमेंट कंटेंट जो है 220 है और जो एक्सट्रीम है 280 है, मतलब जो एक्सट्रीम कंडीशन है उसके लिए वाटर जो सीमेंट कंटेंट है वो ज़्यादा रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। सीमेंट कंटेंट तो ज़्यादा रिक्वायर्ड होगा लेकिन इसमें जो WATER CEMENT RATIO है वो रिड्यूस कर रहा है। यहाँ पे WATER CEMENT RATIO ज़्यादा था, यहाँ पे कम हो रहा है, ठीक है। ऐसे ही इसमें जो ग्रेड है वो भी इंक्रीज कर रहा है। तो ग्रेड मतलब इसकी जो स्ट्रेंथ है स्ट्रेंथ कैसे इंक्रीज कर रही है आप देख सकते हैं कि जो WATER CEMENT RATIO है वो डिक्रीज कर रहा है तो स्ट्रेंथ भी इंक्रीज कर रही है, क्योंकि ये जो ग्रेड है ये बताता है स्ट्रेंथ को, ये हमने पहले भी डिस्कस किया था, ठीक है। अगर रीइंफोर्स कंक्रीट की बात करें तो इसमें केजी पर मीटर क्यूब हम देखें माइल्ड के लिए 300 है और एक्सट्रीम के लिए 360 है, मतलब ये इंक्रीज कर रहा है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं WATER CEMENT RATIO डिक्रीज कर रहा है। यहाँ पे पहले 0.55 था और लास्ट में 0.40 है और इसकी स्ट्रेंथ आप देख सकते हैं 40 है, 40 kilo newton per metre square और 40 मेगा पास्कल, ठीक है। तो आपको इसमें इतना ही रिमेंबर रखना है, मतलब रखना तो सारा रिमेंबर है, लेकिन अगर नहीं रख पाओ तो आपको ये जो रिमेंबर रखना है कि स्ट्रेंथ जो है इंक्रीज कर रही है with the decrease in WATER CEMENT RATIO, ठीक है, and increase in somewhat what cement content, ठीक है। इतना ज्यादा कंटेंट नहीं सीमेंट का इंक्रीज करना, थोड़ा बहुत इंक्रीज करना है, ठीक है। I hope आपको यहाँ से समझ आ गया होगा, फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है वो है WATER CEMENT RATIO and concrete strength, ठीक है। तो वाटर और सीमेंट रेशियो और कंक्रीट की स्ट्रेंथ के बीच में क्या डिफरेंस है, क्या इससे फर्क पड़ता है WATER CEMENT RATIO से, इसको क्या फर्क पड़ता है कंक्रीट की स्ट्रेंथ को, वो पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर हम जनरल बात करें, जनरल कंक्रीट की बात करें तो जनरल कंक्रीट की जो स्ट्रेंथ है वो रिड्यूस हो जाती है, ठीक है, वो रिड्यूस हो जाती है। जैसे ही हम वाटर का सीमेंट रेशियो को इंक्रीज करते हैं तो हमारे पास जो कंक्रीट की स्ट्रेंथ है वो कम हो जाती है, ठीक है। आ, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम ज़्यादा पानी ऐड करेंगे, ठीक है, ज़्यादा पानी ऐड करेंगे तो हमें एक डिल्यूट पेस्ट मिल जाएगी, ठीक है, एक डिल्यूट पेस्ट मिलेगी और हमें जो पोर्स हैं कंक्रीट में वो ज़्यादा होंगे, ठीक है। पोर्स ज़्यादा होंगे तो हमारे पास जो कंक्रीट है वो वीक हो जाएगा, मतलब कंक्रीट जो है इतना पक्का नहीं होगा, इतना अच्छा नहीं होगा, जिसकी वजह से श्रिंकेज होगी। श्रिंकेज का मतलब होता है कोई चीज़ सिकुड़ जाना, ठीक है। मतलब मान ले अभी इसका साइज इतना है तो सिकुड़ के इसका साइज मान लेते हैं इतना हो गया, कम हो गया, ठीक है। एंड क्रैक्स उसकी वजह से आ जाएँगे और कुछ और भी इश्यूज उसमें आ सकते हैं, ठीक है। आ, ये है आपके पास। Then अगर हम बात करें सीमेंट एंड एग्रीगेट पार्टिकल जो है एक्सेस ऑफ वाटर को लेते हैं, जो भी सीमेंट और एग्रीगेट जो है एक्सेस ऑफ पानी को वो ले लेते हैं, लेकिन और ज़्यादा पानी हो गया तो वो उसको नहीं ले पाएँगे, ठीक है। आ, अगर हम बात करें सेपरेट वाटर चैनल्स जो हैं क्रिएट हो जाती हैं, जिसकी वजह से ब्लीडिंग जो है सरफेस पे हमें दिख, दिख जाती है, ठीक है, देखने को मिलती है, जिसकी वजह से हमारे पास जो वीक जोन्स हैं कंक्रीट में वो हमारे पास देखने को मिल जाती हैं, जिसकी वजह से वीक जोन अगर देखने को मिल गई तो हमारे पास क्रैकिंग हमें देखने को मिल जाएगी, सर्विस लोड पे ही हमें क्रैकिंग देखने को मिल जाएगी, ठीक है। I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा WATER CEMENT रेशो और कंक्रीट की स्ट्रेंथ के बीच में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट इसमें पॉइंट है हमारे पास, अगर हमारे पास लोअर WATER CEMENT RATIO है, ठीक है, पहले तो हमने बात की थी कि WATER CEMENT RATIO हायर है, अगर हम बात करें लोअर WATER CEMENT RATIO है तो इसका मतलब होगा कि जो स्ट्रेंथ होगी कंक्रीट की वो हाई होगी और जो क्वालिटी होगी कंक्रीट की वो भी हाई होगी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर हम बात करें कि जो WATER CEMENT RATIO है वो अगर हम खाली वाटर सीमेंट के रेशो पे ही बोलें कि कंक्रीट की स्ट्रेंथ अच्छी होगी तो वैसा नहीं होगा, ठीक है, तो वैसा नहीं होगा, वो और भी चीज़ों पर डिपेंड करता है, जैसे कि जो मिक्स है वो अच्छा होना चाहिए, ठीक है, जो क्वालिटी ऑफ एग्रीगेट है वो अच्छी होनी चाहिए, जो बाइंडिंग मटेरियल हम सीमेंट यूज़ कर रहे हैं वो भी अच्छा होना चाहिए, जो हम fine aggregate coarse aggregate use कर रहे हैं वो भी अच्छा होना चाहिए। तो वो सारी चीज़ें, वो सारे फैक्टर देख के हमारी जो स्ट्रेंथ है वो डिसाइड होती है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें अगर लो WATER CEMENT RATIO है हमारे पास, लो WATER CEMENT RATIO है, आ, वो एक फैक्टर है, मतलब वो खाली एक फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस करता है गुड, गुड मिक्स डिजाइन को। मतलब जो एक फैक्टर है लो WATER CEMENT RATIO, जिसकी वजह से हम बोल सकते हैं कि इसकी स्ट्रेंथ अच्छी हो सकती है, ठीक है। ऐसा नहीं कि नहीं होगी, अच्छी होगी, क्योंकि क्वालिटी ऑफ एग्रीगेट भी देखी जाती है, जो binding material that mean cement हम यूज कर रहे हैं वो भी देखा जाता है। तो ये सारी ये चीजें हम देखते हैं इसमें, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास इसमें टॉपिक है water cement ratio and permeability, ठीक है। तो अगर हम बात करें water cement ratio and permeability की, तो इसमें हमारे पास क्या है, यहाँ पे एक पिक्चर आप देख सकते हैं। पहले हम पॉइंट्स को देख लेते हैं। तो अगर हमारे पास लोअर WATER CEMENT RATIO है, लोअर WATER CEMENT RATIO है, तो इसका मतलब हो गया कि हमारे पास जो सीमेंट कंटेंट रहेगा हायर कंटेंट रहेगा, ठीक है। लोअर WATER CEMENT RATIO जब रहेगा तो हमारे पास जो PERMEABILITY रहेगी कंक्रीट की वो भी क्या रहेगी, लो रहेगी, PERMEABILITY लो रहेगी। WATER CEMENT RATIO जैसे कि मान लेते हैं वाटर बाई सीमेंट रेशो मान लेते हैं 0.4 है, ठीक है। तो हमारे पास 0.4 पे हमारे पास जो PERMEABILITY रहेगी कम रहेगी। उसी केस में WATER CEMENT RATIO अगर हमारे पास 0.6 है तो इस केस में वाटर सीमेंट जो PERMEABILITY रहेगी ज्यादा रहेगी इन कंपैरिजन टू this, ठीक है। तो जो हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट है, अगर हम बात करें हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट की, आ, उसमें आ, हम बात करें तो लेस पोरस कंक्रीट हमें मिलता है। हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट मतलब लेस पोरस कंक्रीट होगा, और लेस पोरस कंक्रीट होगा तो उसकी ड्यूरेबिलिटी भी अच्छी होगी, that means उसकी जो आ, जो हम बोल सकते हैं जो लाइफ टाइम है वो ज़्यादा होगा, ठीक है। I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा water cement ratio and permeability के बारे में। फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है role of water in concrete, ठीक है। तो क्या रोल है वाटर का कंक्रीट को तैयार करने के लिए, ठीक है। तो कंक्रीट का ये सॉरी वाटर का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है सीमेंट को तैयार करने के लिए, कंक्रीट को तैयार करने के लिए। तो आपको पता ही है कि जैसे कंक्रीट है इसमें काफ़ी सारे माइक्रो इंग्रेडिएंट होते हैं, जैसे कि हमने पहले ही बात की थी। सीमेंट इसमें होता है, सैंड इसमें होती है, फाइन एग्रीगेट इसमें होते हैं और कोर्स एग्रीगेट इसमें होते हैं, ठीक है। जो भी वाटर है, अगर हम वाटर की बात करें तो वो क्या करता है, इनिशिएट करता है केमिकल प्रोसेस को। केमिकल प्रोसेस को इनिशिएट करता है, मतलब जो भी हाइड्रेशन प्रोसेस है उसको इनिशिएट करता है वाटर, ठीक है। तो ये जो है इनकॉर्पोरेट करता है 23 से 25 परसेंट वॉल्यूम होती है इसमें सीमेंट वॉल्यूम के अकॉर्डिंग। मान लेते हैं कि सीमेंट की वॉल्यूम 100 परसेंट है तो इसकी 23 से 25 परसेंट वॉल्यूम रहती है, ठीक है। जैसे कि हमने बताया इनिशिएट करता है केमिकल प्रोसेस को, जो भी केमिकल प्रोसेस रहता है, and makes 15 percent of water cement paste, ठीक है। 15 percent of water cement paste हमारे पास तैयार करता है, जिसको हम जेल बोलते हैं, ठीक है। और वो जेल क्या करती है, वाइड्स को फिल करती है, जो भी वाइड रहते हैं कंक्रीट में उसको फिल करती है। मतलब वो जो है जैसे कि ये मान लेते हैं ये कोर्स एग्रीगेट है, ठीक है, ये फाइन एग्रीगेट है, ये फाइन एग्रीगेट है, ठीक है। तो सीमेंट और वाटर क्या करते हैं, एक पेस्ट बना लेते हैं जिसको हम जेल बोलते हैं, जो क्या करते हैं इन सबको एक दूसरे के साथ बॉन्ड करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। ये था रोल वाटर का कंक्रीट में। I hope आपको समझ में आ गया होगा, फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है calculation of water quantity for concrete, ठीक है। तो कैसे हम कैलकुलेट करें वाटर की क्वांटिटी की कितना क्वांटिटी ऑफ वाटर चाहिए एक गिवन कंक्रीट में, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है कि चार्ट में हमने देखा जो WATER CEMENT RATIO है वो वेरी करता है 0.4 टू 0.6 के बीच में, ठीक है, डिपेंड करता है एक्सपोजर कंडीशंस पे, ठीक है। तो अगर हमने निकालना है वाटर की क्वांटिटी की कंक्रीट में कितनी रिक्वायर्ड होगी, तो सबसे पहले हमें फाइंड करना पड़ेगी कि हमें सीमेंट कितना आ, हमें यूज करना है। तो पहले हम एक बैग के लिए बात कर लेंगे, अज्यूम कर लेंगे कि एक बैग ऑफ सीमेंट है उसके लिए कितना पानी चाहिए। अगर एक बैग के लिए हमने पानी निकाल दिया कि कितना चाहिए वाटर कंटेंट, तो हम बाकी बैग्स के लिए भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पे जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ वाटर जो है वो हम निकाल सकते हैं एक फार्मूला से। ये फार्मूला है required amount of water equal to water cement ratio into cement volume, ठीक है। WATER CEMENT RATIO हम कितना यूज करेंगे इनटू सीमेंट वॉल्यूम के साथ उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो वॉल्यूम यहाँ पे हम ले रहे हैं, वेट ले रहे हैं, ठीक है, वेट ऑफ वॉल्यूम, ठीक है। और यहाँ पे WATER CEMENT RATIO ले रहे हैं हम 0.5 ले लेते हैं, 0.4 भी ले सकते हैं, तो अभी हम 0.5 ले लेते हैं, ठीक है। तो जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 25 लीटर, that means 25 litre हमें एक बैग ऑफ सीमेंट के लिए पानी की जरूरत पड़ती है अगर हम WATER CEMENT RATIO 0.5 लेते हैं, ठीक है। तो ये था नॉर्मल मिक्स के बारे में। अगर हम डिजाइन मिक्स की बात करें तो डिजाइन मिक्स के लिए हम वेरियस टेस्ट करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम जो WATER CEMENT RATIO है उसको सिलेक्ट करते हैं, उसकी वर्केबिलिटी चेक करते हैं, उसकी स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं, वो सारी चीज़ें हम टेस्ट करते हैं। वो सारा चीज़ आपको मिल जाएगा I S one zero two six two two thousand nine में जो हमने पहले ही बात की थी एनेक्सचर ए में, तो वहाँ पे पूरा डिज़ाइन मिक्स का जो प्रोसेस है वहाँ पे समझाया हुआ है कि डिज़ाइन मिक्स हम कैसे करते हैं, ठीक है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, फिर भी कोई डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आपके पास ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर्स के अपडेट आपके मोबाइल पे आपको मिल सके। Thank you.